नमस्कार दोस्तों, आप सभी का lawsikho के दैनिक समाचार विश्लेषण में सबसे पहले आपसे माफी चाहता हूं कि आज का दैनिक समाचार विश्लेषण हमारा थोड़ा विलंब हो गया है कुछ टेक्निकल परेशानियों के कारण। कोशिश करूंगा कि अब 12 बजे के पहले ही हमारा दैनिक समाचार विश्लेषण जो है 12 के आसपास ही आ जाए या 12 के पहले ही आ जाए। उसके साथ में चलिए शुरू करते हैं दैनिक समाचार विश्लेषण। हम 10 मिनट में आज एडिटोरियल्स, न्यूज़ अपडेट्स और Legal News सब ही कवर करेंगे। अगर आप इसमें दिलचस्पी निभा लग, रखते हैं तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और साथ ही आप आपकी प्रतिक्रिया भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारे आज किस डिस्कशन करेंगे उन डिस्कशंस के और। तो पहला जो आज का हमारा आर्टिकल है the Indian express से लिया गया है। ये आर्टिकल जो है ये अंडर ट्रायल प्रिजनर्स के बारे में है। जो जेल में बंद प्रिजनर्स है उनमें जो अंडर ट्रायल है जिनका अभी भी सजा फाइनल नहीं सुनाई गई है उनके बारे में है। कोविड के दौर में क्या इनकी स्थिति हुई और पिछले कुछ टाइम में किस तरीके से यहाँ पर संख्या बढ़ती जा रही है अंडर ट्रायल्स की, उस बारे में हम बात करेंगे। जो दूसरा आर्टिकल है ये federalism के बारे में है, संघवाद के बारे में है। आज हाल ही में सेंटर ने एक निर्णय लिया है, आईपी जो इंडियन सर्विसेज है उसके रूल्स में बदलाव लाने की बात की गई है। तो ये किस तरीके से स्टेट्स पर प्रभाव डालता है, उनकी शक्तियों का हनन करता है, उस बारे में बात करेंगे और इससे जुड़े हुए कुछ उदाहरणों के बारे में भी चर्चा करेंगे। उसके बाद में न्यूज़ अपडेट्स और Legal News है जो कि lawsikho के इनिशिएटिव है। तो चलिए पहले आर्टिकल के आते हैं और आते हैं। जो आज का पहला आर्टिकल है ये अंडर ट्रायल्स के बारे में है। अंडर ट्रायल्स का इनका का कहीं ना कहीं जिस तरीके से यहाँ पे इनकी मृत्यु हो जाती है, इन पे अत्याचार होते हैं और जिस तरीके की कंडीशन में इन्हें रहना पड़ता है, ये कहीं ना कहीं एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, ये कहीं ना कहीं मानव अधिकारों का उल्लंघन है, ये इस आर्टिकल में बताया गया है। तो अगर हम देखें तो पिछले कुछ समय में अगर हम 2015 से 20 के बीच में देखें तो यहाँ पे जो अंडर ट्रायल्स है, अंडर ट्रायल्स वो होते हैं जिनका ट्रायल, जिनकी प्रोसीडिंग जो है वो कोर्ट में अभी भी चल रही है और इन्हें जेल में रखा जाता है। मतलब यहाँ पे इनको फाइनल सजा नहीं सुनाई गई है। इसका अर्थ ये है कि हो सकता है कल को जाके निर्दोष भी साबित हुए। तो दो हज़ार पंद्रह से बीस के बीच में अंडर ट्रायल्स की संख्या इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत, thirty one point eight percent बढ़ी है। उसके अलावा एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि जब देश में पूरा वैक्सीनेशन कार्यक्रम चल रहा है तो अगर हम प्रिजन्स की बात करें तो यहाँ पे अभी भी वैक्सीनेशन ड्राइव जो है ये पूरी नहीं हुई, जहां सरकार बड़े आसानी से लगा सकती है। उसके अलावा अगर हम देखें तो अंडर ट्रायल प्रिजनर्स जो है इसमें सत्तर प्रतिशत जो है ये हाशिए के समुदाय से, मार्जिनल कम्युनिटी से आते हैं। मतलब इनके पास में जो लीगल एड की सुविधाएं है, इतना पैसा नहीं होता है कि वो लॉयर एंगेज कर पाए। तो यहाँ पर सरकार को और कोर्ट्स को, हमारे जस्टिस सिस्टम को, दोनों को ही ध्यान देने की आवश्यकता है। साथ ही साथ अगर हम लॉकडाउन के समय में देखें तो लॉकडाउन के समय में काफी लोगों की मृत्यु हुई है। करीब दो हज़ार उन्नीस की अगर हम बात करें दो हज़ार उन्नीस से, तो यहाँ पे उनतीस हजार चार सौ उनसत्तर लोगों की मृत्यु हुई है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो कस्टडियल डेथ जो है ये भी 2020 के अगर आंकड़ों के हिसाब से देखें तो सात प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ गई है। वहीं इसको लेकर पीआईएल भी यहाँ पर फाइल की गई थी कोर्ट्स में, लेकिन ये रिजेक्ट कर दी गई है समय समय पर। उसके अलावा यहाँ पर दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस के मई महीने में यहाँ पर दिल्ली हाईकोर्ट ने एक निर्णय सुनाया था कि जो अंडर ट्रायल प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, जो जेल में बंद है, इन्हें तीन महीने के लिए रिलीज किया जाए। अब यहाँ पर यह नहीं देखा कि तीन महीने कब से, अब वो पहले पहले महीने से, अगर वो उसके गर्भावस्था के पहले महीने से तीसरा महीना है या आखिरी के अंतिम के तीसरे महीने, ये देखा नहीं गया। उसके अलावा फॉरेन सिटीजन्स जो है इन्हें ये सुविधा, प्रेग्नेंट जो वुमेन है फॉरेनर्स, उन्हें ये सुविधा नहीं दी गई। उसके अलावा हाईकोर्ट, यहाँ पे Supreme Court के द्वारा एक हाई पावर कमेटी एचपीसी का भी गठन किया गया, लेकिन इनकी अप्रोच अपने आप में काफी ज्यादा ढीली ढाली रही, ये बताया गया है। तो यहाँ पर जो मृत्यु हो रही है जेल में, जो एक बहुत खराब परिस्थिति देखने को मिल रही है, इससे इसका कहीं ना कहीं संज्ञान रहना चाहिए। और ये हमारे एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, हमारे मानवाधिकारों का उल्लंघन है, हमारे देश के अंडर ट्रायल्स का, हमारे देश के प्रिजनर्स का, ये इस आर्टिकल के अंत में बताया गया है। दूसरे आर्टिकल की ओर बढ़ते हैं, ये संघवाद के बारे में है। तो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस कैडर रूल्स 1954 में बदलाव करने की बात की गई है। हमने इससे जुड़ा हुआ एक आर्टिकल ऑलरेडी हमने डिस्कस करा है कुछ दिनों पहले ही। तो यहाँ पर देखें तो हमारे देश में संघवाद जो है हमारे देश का एक बहुत ही बेसिक सिद्धांत है जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है। तो यहाँ पर बदलाव किया जा रहा है जो आईएएस रूल्स 1954 में, इसके चलते हुए ये चेंज किया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा और इससे प्रभाव पड़ेगा राज्य सरकारों पर। तो क्या मामला है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर किसी स्टेट में कोई आईएएस, आईएएस या आईपीएस ऑफिसर नियुक्त है तो उसे अगर सेंट्रल डेपुटेशन में बुलाना है तो इसके लिए उस ऑफिसर की परमिशन और स्टेट की परमिशन लेनी पड़ती थी सेंट्रल गवर्नमेंट को। लेकिन अब इस परमिशन की आवश्यकता नहीं होगी, अब सेंटर चाहे तो सीधे तौर पे उन्हें सेंट्रल डेपुटेशन पे बुला सकती है। इसका विरोध किया है विपक्ष के राज्यों में, जिसमें विपक्ष के राज्य, उन राज्यों में जहां पे विपक्ष की सरकार है, जैसे तमिलनाडु, केरल, वेस्ट बंगाल, झारखंड, झारखंड, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना ने इन अमेंडमेंट का यहाँ पर विरोध किया है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसके चलते हुए क्या होगा कि ऑलरेडी जो सेट प्रक्रिया है जो प्रमोशन की या जो एक प्रशासन एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर तैयार करा है उस आईएएस आईपीएस ऑफिसर ने, ये अपने आप में कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेसी के में बिना परमिशन स्टेट के अगर ऐसा सेंट्रल डेपुटेशन पर ट्रांसफर कर दिया जाता है, सेंटर अपने पास सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत बुला सकती है, तो इससे कहीं ना कहीं राज्यों का एडमिनिस्ट्रेशन भी प्रभावित होगा। ये मामला जो है अल्पन बंदोपाध्याय जो कि चीफ सेक्रेटरी है वेस्ट बंगाल के, उस मामले में देखने को मिला। या साइक्लोन जब आया था, यास चक्रवात जब आया था, तो प्रधानमंत्री वेस्ट बंगाल आए थे। वेस्ट बंगाल में यहाँ पे उन्होंने कैबिनेट सेक्रेटरी, वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर सबको बुलाए थे, लेकिन इस मीटिंग में ना कैबिनेट सेक्रेटरी आए थे ना वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर आई थी। उसके बाद से ही अल्पन बंदोपाध्याय जो कि जो कि चीफ सेक्रेटरी है वेस्ट बंगाल राज्य के, उनके अगेंस्ट यहाँ पर केंद्र सरकार जो है एक कड़ा रुख अपनाया और इनके अगेंस्ट काफी लिटिगेशन भी देखने को मिले हैं। इसके और भी उदाहरण है जहां पर हमें स्टेट और सेंटर के बीच में ऐसे मतभेद देखने को मिलते हैं। 2016 में अरुणाचल प्रदेश में एडवांस इलेक्शन करा दिए गए थे। उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने फिर कहा कि आर्टिकल 174 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसमें कि गवर्नर कभी भी डिसॉल्व या कभी भी प्रोमलगेट कर सकते हैं, तो ये पावर अपने आप में कंफर्म करी हुई है, लेकिन इसमें कुछ लिमिटेशंस भी है, ये एक लॉजिकल माइंड से अप्लाई होना चाहिए। उसके अलावा गोवा की बात करिए, कर्नाटक की बात करिए, महाराष्ट्र की बात करिए, यहाँ पे बीजेपी के ना होते हुए भी अपोजिट पार्टी जो थी उनकी लार्जेस्ट यहाँ पे गवर्नमेंट लार्जेस्ट संख्या में सीट्स आई थी, उसके बावजूद भी यहाँ पे बीजेपी जो कि रूलिंग पार्टी है सेंट्रल गवर्नमेंट में उनको इन्वाइट किया गया, क्योंकि गवर्नर को अपॉइंट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट प्रेसिडेंट के द्वारा, जो कि एड एंड एडवाइस पे एड एंड एडवाइस पे वर्क करते हैं, जो कि कैबिनेट के द्वारा, सेंट्रल कैबिनेट के द्वारा दी जाता है। उसके अलावा यहाँ पे राजस्थान में भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को यहाँ पे सेशन बुलाना था, लेकिन लेकिन यहाँ पर गवर्नर ने सेशन को समन्स ही नहीं करा। एनसीटी ऑफ दिल्ली, दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच की लड़ाई जो है ये पुरानी नहीं है, आप सब जानते हैं। अल्पन बंदोपाध्याय का केस हमने चर्चा ही करा। उसके अलावा केरला में भी यहाँ पे सीबीआई ने एफसीआरए एक्ट के अंतर्गत यहाँ पर के, केरल राज्य में कई इन्वेस्टिगेशंस करी, कई अरेस्ट करे, ऑफिशियल्स को भी अरेस्ट किया गया। इसके अलावा यहाँ पे सीबीआई का जो एक जनरल कंसेंट था वो भी केरल ने विड्रॉ करा। उसके बाद में जो दूसरे राज्य थे अपोजिशन के, उन्होंने भी इसे विड्रॉ करा। तो यहाँ पर बहुत जरूरी है, अगर देश को हमारे हमें समान रूप से आगे बढ़ाना है, अगर हमारे देश को हमें विकसित बनाना है, अगर हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव हमें इफेक्टिव बनाना है, तो जरूरी है, सुप्रीम कोर्ट ने भी कई बार कहा है कि जरूरी है कि हाथ में हाथ मिला केंद्र और राज्य सरकारों को दोनों को साथ में चलना होगा। यहाँ पे इस तरह के मतभेद से ये हमारे देश की विकास को ही लो, लोगों के इंटरेस्ट को ही प्रभावित करता है। अब आते हैं न्यूज अपडेट्स के ऊपर। तो Central Sector Scheme शुरू की गई है जिसका नाम है स्माइल। स्माइल का अर्थ है support for marginalised individual for livelihood on and enterprise. तो यहाँ पर इस स्कीम के अंतर्गत जैसे आप सड़कों पे कई बार देखते हैं कि कुछ लोग भीख मांगते हैं, उसके अलावा ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लोगों को भी यहाँ पे नौकरी ना होने के कारण वो भी भीख मांगने पर मजबूर होते हैं। तो इनके रिहेबिलिटेशन के लिए, पुनर्वसन के लिए यहाँ पे दिल्ली, बेंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद, इंदौर, लखनऊ, मुंबई, नागपुर, पटना और अहमदाबाद में सरकार के द्वारा इस स्कीम के अंतर्गत इन्हें पुनर् इनका पुनर्वसन रिहेबिलिटेशन किया जाएगा। अगली खबर है National Health Authority ने यहाँ पर Ayushman Bharat Digital Mission का इंटीग्रेशन करने की बात की गई है यहाँ पर Aarogya Setu ऐप के द्वारा। तो यहाँ पे health app Aarogya Setu जो है इसके माध्यम से भी आप यहाँ पर ABDM अर्थात Ayushman Bharat Digital Mission का फायदा उठा सकते हैं। अगली खबर है koalas, koalas के बारे में। koalas ये एक endangered species घोषित कर दी गई है ऑस्ट्रेलिया के आ, सरकार के द्वारा। ऑस्ट्रेलिया में बड़ी संख्या में koalas पाए जाते हैं। बड़ा ही सुंदर और छोटा, बड़ा ही सुंदर और एक काफ़ी आकर्षित ये जानवर होता है, तो इनकी संख्या काफ़ी कम हुई है। ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा आग लगी है, उसके चलते हुए इनकी संख्या काफ़ी प्रभावित हुई है और इसी के चलते इन्हें endangered species घोषित किया गया है। अगली खबर है इसरो से, तो इसरो के पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने यहाँ पर इस सतीश धवन स्पेस सेंटर से E O S zero four, inspire sat one और I N S two D इनको सक्सेसफुली लॉन्च किया है। 2022 का ये पहला इसरो का मिशन है जो सक्सेसफुल रहा है। उम्मीद करते हैं आगे आने वाले जो और भी मिशन होंगे इसरो के, ये भी सफल सफलतापूर्ण ही होंगे। अगली खबर है फुटबॉलर Papanna के बारे में। हमारे देश के काफ़ी फेमस फुटबॉलर रहे ये एम प्रसन्ना, इनका यहाँ पर देहांत हो गया 73 वर्ष की आयु में। ये ये एक मिडफील्डर थे जिन्होंने केरल, महाराष्ट्र और गोवा के लिए खेला है। Santosh trophy national football championship जो है इसमें इन्होंने इन राज्यों को रिप्रेजेंट भी करा है। उसी के साथ में he was also part of the Indian team coached by P K Banerjee. P K Banerjee के द्वारा जो टीम को कोच किया गया था ये उसके भी पार्ट थे। उसके अलावा इन्होंने यहाँ पर इंदर सिंह की कप्तानी में मर्डेका कप में भी में भी रिप्रेजेंट किया था अपने आप को। अब आते हैं Legal News की ओर। तो आज की जो पहली Legal News है ये है Ant-CAA प्रोटेस्ट के अगेन। यहाँ पर जो UP Govt ने एक कुर्की का ऑर्डर दिया था कि जो भी संपत्ति को यहाँ पे नुकसान पहुंचा है वो इंडिविजुअल से वसूल किया जाएगा, इस नए कानून को जो लाया गई थी उसको Supreme Court ने यहाँ पे स्क्रैप कर दिया और कहा है कि ये Supreme Court के जो ऑलरेडी ऑर्डर्स आए हैं उसका उल्लंघन है। अगली खबर है दिल्ली हाई कोर्ट से। दिल्ली हाई कोर्ट में यहाँ पर गीता जस्टिस गीता मित्तल को T T F I table tennis federation of India का नया administrator अपॉइंट किया है। टी टी एफ आई और यहाँ पर जो खिलाड़ी है उनके बीच में एक विवाद देखने को मिला। टीटी प्लेयर मनिका बत्रा जो है इन्होंने फेडरेशन के ऊपर ये आरोप लगाया कि यहाँ पे काफ़ी फिक्सिंग की जाती है, इसमें उन्होंने नेशनल कोच सौम्यदीप रॉय का भी नाम लिया। तो इसी के चलते ये मामला जब कोर्ट में पहुंचा तो इस मामले पर रुक, कड़ा रुख लेते हुए यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने अभी जो चेयरमैन अपॉइंट है टी टी एफ आई ए की उनको हटा के जस्टिस गीता मित्तल को एज एन administrator अपॉइंट किया है। तो चलिए आज का हमारा दैनिक समाचार विश्लेषण यही समाप्त होता है। मुझे सुनने के लिए आप सभी का धन्यवाद।